Hello students, welcome to MOS classes. आज हम सेवेंथ क्लास हिस्ट्री NCERT के चैप्टर थ्री द दिल्ली सुल्तान्स के क्वेश्चंस एंड Answers को डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है, which ruler first established his or her capital at Delhi? इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि दिल्ली को सबसे पहले किसने अपनी राजधानी बनाया? तो इसका आंसर है the Tomar Rajputs were the first rulers who established their capital at Delhi. यानी कि तोमर राजपूत वो पहले राजा थे जिन्होंने दिल्ली को अपनी राजधानी बनाया। यानी कि तोमर राजपूत ने सबसे पहले दिल्ली में अपनी राजधानी स्थापित की। Students, MOS class seventh NCERT channel में हमने सेवेंथ क्लास के सभी सब्जेक्ट्स की वीडियोस डाली हुई हैं। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने अपनी सभी वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप हमारे सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोस देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, what was the language of administration under the Delhi Sultans? यानी कि दिल्ली सुल्तान्स के समय पर जो कामकाज किया जाता था वो किस लैंग्वेज में किया जाता था? तो इसका आंसर है the language of administration under the Delhi Sultans was Persian. यानी कि दिल्ली सुल्तान्स के समय पर जो सारा कामकाज किया जाता था वो पर्सियन लैंग्वेज में यानी कि फारसी भाषा में किया जाता था। क्वेश्चन नंबर थ्री है, in whose reign did the Sultanate reach its farthest extent? यानी कि किसके शासनकाल में जो सल्तनत थी, जो दिल्ली सल्तनत थी, वो सबसे ज्यादा बढ़ी, यानी कि किसके शासनकाल में जो सल्तनत थी उसका विस्तार सबसे ज्यादा हुआ। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे under the reigns of Alauddin Khalji and Muhammad Tughlaq the Sultanate reach its farthest extent. यानी कि अलाउद्दीन खलजी और मोहम्मद तुगलक के शासनकाल में जो सल्तनत थी उसका सबसे ज्यादा विस्तार हुआ, वो ज्यादा फैली, बहुत बड़े इलाके पर उसका कब्जा हुआ। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है, from which country did Ibn Battuta travel to India? यानी कि इब्ने बतूता कौन से देश से भारत में आया था? तो इसका आंसर है Ibn Battuta travel to India from Morocco, Africa. यानी कि इब्ने बतूता भारत में आया था कहाँ से? मोरक्को से, जो कि अफ्रीका में है।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, according to the circle of justice why was it important for military commanders to keep the interests of the peasantry in mind? इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि सर्कल ऑफ जस्टिस के अनुसार, जिसके बारे में हमने इस चैप्टर की रीडिंग वीडियो में पढ़ा था, सर्कल ऑफ जस्टिस के अनुसार मिलिट्री कमांडर्स के लिए किसानों के हितों का ध्यान रखना क्यों ज़रूरी था, यानी मिलिट्री कमांडर्स के लिए ये ज़रूरी क्यों था कि जो किसान थे वो खुश रहें, आबाद रहें और तरक्की करें। तो इसका आंसर है military commanders provided protection and secure the peasants who could pay taxes only if they were prosperous and happy. यानी कि मिलिट्री कमांडर्स प्रोटेक्शन देते थे, सिक्योरिटी देते थे किसानों को, क्योंकि किसान तभी टैक्स पे कर सकते थे जब वो खुद खुशहाल होते, उनकी कमाइयाँ अच्छी होती, वो खुश होते। यानी कि अगर किसान अच्छी ज़िंदगी जीते, उनकी कमाइयाँ ज़्यादा अच्छी होती, तो जो मिलिट्री कमांडर्स थे उनको भी फ़ायदा होता, क्योंकि सेना को, जो मिलिट्री थी उनको ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स मिलता। इसी वजह से जो मिलिट्री कमांडर्स थे वो किसानों की सुरक्षा करते थे, उन्हें सिक्योरिटी देते थे। And taxes resulted in salaries of military commanders. और जो किसान थे जब वो टैक्स देते थे तो जितने भी मिलिट्री कमांडर्स थे या आर्मी में जो भी लोग होते थे उनकी सैलरीज उसी टैक्स से आती थी। This shows that both peasants and commanders were interdependent on each other. ये दिखाता है कि जो किसान थे और जो मिलिट्री कमांडर्स थे वो एक दूसरे पर निर्भर करते थे, क्योंकि मिलिट्री मिलिट्री कमांडर्स की सैलरी किसानों के द्वारा दिए गए टैक्स से आती थी और जो मिलिट्री कमांडर्स होते थे ये किसानों को सुरक्षा प्रदान करते थे। मैं आपको एक बार फिर याद दिला दूं स्टूडेंट्स कि इस चैनल के सभी सब्जेक्ट्स की वीडियोस के लिंक्स इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, what is meant by the internal and external frontiers of the Sultanate? इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि आप सल्तनत की भीतरी सीमा और बाहरी सीमा से क्या समझते हैं, यानी कि आप सल्तनत के इंटरनल फ्रंटियर्स और एक्सटर्नल फ्रंटियर्स से क्या समझते हैं कि इनका क्या मतलब है। तो इसका आंसर है the internal frontier means the hinterland and the garrison town, यानी कि इंटरनल फ्रंटियर का मतलब है हिंटरलैंड और गैरिसन टाउन। हिंटरलैंड क्या होती थी? हिंटरलैंड का मतलब होता है कि उस समय पर जहां पर भी सल्तनत थी उसके बिल्कुल आसपास के इलाके जहाँ पर की खेती बाड़ी की जाती थी और जहाँ से चीज़ें सल्तनत को मिलती थी, उसे हिंटरलैंड कहा जाता था। और गैरिसन टाउन जहाँ पर इन जो सल्तनत थी उसकी जो आर्मी वाले थे, जो सिपाही थे, वो रहते थे। तो हिंटरलैंड और गैरिसन टाउन का मतलब होता है इंटरनल फ्रंटियर। ये सल्तनत की इंटरनल फ्रंटियर थी। Often these places lied in close neighbourhood of the capital city of Delhi, यानी कि ये जो जगह थी हिंटरलैंड, यानी कि जहाँ से चीज़ें मिलती थी सल्तनत को ज़रूरत की सारी चीज़ें यहाँ से मंगवाई जाती थी, और गैरिसन टाउन जहाँ पर इनकी सेना रहती थी, ये जो जगह होती थी ये दिल्ली के बिल्कुल आसपास के इलाकों में होती थी। अब हम देखेंगे एक्सटर्नल फ्रंटियर्स का क्या मतलब है। The external frontier means the areas that lied far away from Delhi, that is South India, यानी कि वो जगह जो दिल्ली से बहुत दूर होती थी, जैसे कि साउथ इंडिया, इसे एक्सटर्नल फ्रंटियर कहा जाता है। ये दिल्ली सल्तनत के लिए एक्सटर्नल फ्रंटियर थी, ये उनकी सीमा से बहुत दूर थी, उनकी बाउंड्रीज से बहुत दूर थी। क्वेश्चन नंबर सेवन है, What were the steps taken to ensure that Muktis performed their duties? Why do you think they may have wanted to defy the orders of the sultans? इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जो मुक्ति होते थे, मुक्तिज अपने कामकाज को सही तरीके से करें, इसके लिए क्या कदम उठाए गए थे। और आपको ऐसा क्या लगता है, आपको ऐसा क्यों लगता है कि जो मुक्तिज होते थे वो सुल्तानों को चुनौती दे सकते थे, वो उनके खिलाफ बगावत कर सकते थे, इसका क्या रीजन हो सकता है? इस चैप्टर की रीडिंग वीडियो में हमने आपको ये बताया था स्टूडेंट्स कि मुक्तिज वो मिलिट्री कमांडर्स होते थे जिन्हें कुछ इलाके दे दिए जाते थे जिन पर इनका कंट्रोल होता था और ये वहां से टैक्स वसूल करते थे। तो पहले तो हम ये चेक करेंगे कि जो मुक्तिज होते थे ये अपनी ड्यूटीज को सही तरीके से करें, इसके लिए क्या कदम उठाए गए थे। Steps taken to ensure that the Muqtis perform their duties well. अब हम वो स्टेप्स देखते हैं। पहला स्टेप क्या था? Appointment of accountants to check the amount collected by the Muqtis, यानी कि मुक्तिज कितना टैक्स वसूल कर रहे हैं, कितना पैसा इकट्ठा कर रहे हैं लोगों से, इसको चेक करने के लिए अकाउंटेंट अपॉइंट किए गए थे। नेक्स्ट पॉइंट है, it was checked that Muqtis collected only those taxes which were prescribed by the state, यानी कि ये भी ध्यान रखा जाता था कि मुक्तिज सिर्फ वही टैक्स वसूल करें जो कि स्टेट के द्वारा उन्हें बताए गए थे, यानी कि जिस जिस तरह के टैक्स उनको आदेश दिया गया था कि आप वसूल कर सकते हैं, कलेक्ट कर सकते हैं, उन्हें सिर्फ उन्हीं टैक्सेस को लेने की इजाज़त थी और इस पर नज़र रखी जाती थी। नेक्स्ट पॉइंट है fixation of limit to keep the required number of soldiers, यानी कि जो मुक्तिज होते थे ये कितने सोल्जर रख सकते हैं, इनकी भी एक फिक्स संख्या होती थी, एक फिक्स नंबर होता था, उससे ज़्यादा सोल्जर्स ये नहीं रख सकते थे। They might be shifted to another area, और उनको अलग एरिया, दूसरे एरियाज में भी शिफ्ट किया जा सकता था। देयर अपॉइंटमेंट वॉज टेम्परेरी, यानी कि वो जहां भी अपॉइंट किए जाते थे कुछ समय के लिए उस इलाके में इनका कंट्रोल रहता था, उसके बाद इन्हें दूसरी जगह में शिफ्ट कर दिया जाता था। तो इन सब स्टेप्स के द्वारा, इन सब तरीकों के द्वारा ये पक्का किया जाता था कि जो मुक्तिस थे वो अपना काम ठीक तरीके से करें। इसके बाद जो सेकंड पार्ट था इस क्वेश्चन का, कि आपको क्या लगता है कि वो क्या रीजन हो सकते हैं जिनकी वजह से मुक्तिज सुल्तानों के खिलाफ ही बगावत कर सकते थे, इसके क्या रीजन हो सकते हैं? तो इसका आंसर है the Muqtis may have wanted to defy the orders of the sultans because they controlled money and military resources and were capable of rebelling against sultans. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जो मुक्तिज होते थे ये सुल्तान के ऑर्डर्स को भी चुनौती दे सकते थे। इसका रीज़न ये है कि इनके पास पैसा होता था और इनके पास मिलिट्री रिसोर्सेज होते थे, यानी कि सेना होती थी, जिसकी वजह से ये चांसेस थे कि ये सुल्तानों के खिलाफ विद्रोह कर सकते थे, बगावत कर सकते थे। क्वेश्चन नंबर एट है, what was the impact of the Mongol invasions on the Delhi Sultanate? Mongol invasions मतलब मंगोलों ने जो अटैक किया, यानी कि मंगोलों ने जो अटैक किया दिल्ली पर, उसका दिल्ली सल्तनत पर क्या प्रभाव पड़ा? तो इसके आंसर में हम लिखेंगे it led to military and market reforms under Alauddin Khalji, यानी कि इसकी वजह से अलाउद्दीन खलजी के शासनकाल में मिलिट्री में भी काफ़ी चेंजेस किए गए और मार्केट में भी काफ़ी चेंजेस किए गए। नेक्स्ट पॉइंट है a vast standing army was established under Alauddin Khalji and Muhammad Tughlaq to confront Mongol forces. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि मंगोल अटैक्स की वजह से अलाउद्दीन खलजी और मोहम्मद तुगलक के शासनकाल में एक बहुत बड़ी परमानेंट सेना बनाई गई ताकि मंगोल ताकतों का सामना किया जा सके। नेक्स्ट पॉइंट है the revenue was increased up to 50% of the produce, यानी कि जो टैक्स लगाया जाता था, जितनी भी किसान लोग पैदावार करते थे उनकी जो उपज होती थी उसके ऊपर 50% तक का टैक्स लगाना शुरू कर दिया गया था।
नेक्स्ट पॉइंट है soldiers were paid cash salaries instead of iqtas और लैंड ग्रांट्स एज सैलरी, यानी कि अब सोल्जर्स को सैलरी कैश में दी जाने लगी और पहले जो इक्ता दिए जाते थे, इक्ता का मतलब होता है कि उनको ज़मीन दी जाती थी सैलरी के तौर पर, तो ज़मीन देने के बदले में, इक्ता के बदले में अब सोल्जर्स को कैश में सैलरी दी जाने लगी। नेक्स्ट पॉइंट है the administrative system was made more efficient due to Mongol invasions, यानी कि मंगोलों के अटैक की वजह से जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था उसको भी ज़्यादा बेहतर किया गया, यानी कि अब हर तरह के कामकाज को और भी बेहतर तरीके से किया जाने लगा। नेक्स्ट पॉइंट है Muhammad Tughlaq shifted people of Delhi to Daulatabad in south and thus converted Delhi into a garrison town. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि मंगोलों के अटैक की वजह से मोहम्मद तुगलक ने दिल्ली के सभी निवासियों को साउथ में एक जगह बनाई, एक शहर बनाया दौलताबाद, वहां भेज दिया और दिल्ली को एक गैरिसन टाउन में चेंज कर दिया, यानी कि दिल्ली में अब सैनिकों के रहने की जगह बना दी गई। नेक्स्ट पॉइंट है Muhammad Tughlaq also planned to invade Mongol capital in Transoxiana but plan was aborted. यानी कि मोहम्मद तुगलक ने यह प्लान किया कि अब वह मंगोल कैपिटल ट्रांसऑक्सियाना पर अटैक करेगा, लेकिन बाद में इस प्लान को ख़त्म कर दिया गया, यानी कि ये प्लान कभी प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं हो पाया। क्वेश्चन नंबर नाइन है do you think the authors of Tawarikh would provide information about the lives of ordinary men and women. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जो तवारीख के जो ऑथर होते थे, जो लेखक होते थे, क्या वो आम आदमी, आम लोगों के बारे में, आम आदमी औरतों के बारे में क्या वो सही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते थे? इस चैप्टर की रीडिंग वीडियो में हमने आपको बताया था स्टूडेंट्स कि तवारीख का मतलब होता था कि कुछ ऑथर्स होते थे जो सुल्तानों के द्वारा अपॉइंट किए जाते थे, जो कि उनके बारे में लिखते थे और अच्छा अच्छा लिखते थे, और उनको ऑर्डिनरी पीपल्स के बारे में कोई मतलब नहीं होता था, वो सिर्फ सुल्तानों की प्रशंसा में लिखते थे। तो इसके आंसर में हम लिखेंगे no, I don't think the authors of Tawarikh would provide information about the lives of ordinary men and women because they were appointed by the sultans and they often wrote their histories for sultans in the hope of rich rewards. यानी कि मुझे ऐसा नहीं लगता कि जो तवारीख लिखने वाले ऑथर हो, ऑथर थे वो आम लोगों के बारे में कोई सही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते थे या उनको कोई इतना इंटरेस्ट रहता था कि हमें आम लोगों के बारे में बताना है कि हम हिस्ट्री के बारे में जो लिख रहे हैं उसमें, क्योंकि वो सुल्तानों के द्वारा अपॉइंट किए जाते थे और वो जो भी हिस्ट्री लिखते थे वो सुल्तानों की प्रशंसा में लिखते थे ताकि उसके बदले में उन्हें रिच अवार्ड्स, बड़े-बड़े इनाम मिल सके। They were not in touch of village people. और ये जो तारीख लिखने वाले जो ऑथर होते थे, ये तो, अ, गांव के जो लोग होते थे उनके टच में भी नहीं रहते थे, तो ये आम लोगों के बारे में ना ज़्यादा जानते थे और ना ज़्यादा लिखते थे, सिर्फ सुल्तानों की प्रशंसा में हिस्ट्री लिखते रहते थे और उनसे इनाम हासिल करते रह-, करते रहते थे। क्वेश्चन नंबर टेन है, Razia Sultan was unique in the history of the Delhi Sultanate. यानी कि दिल्ली सल्तनत के इतिहास में रजिया सुल्तान बहुत ही यूनिक थी, स्पेशल थी। Do you think women leaders are accepted more readily today? क्या आपको लगता है कि आज के ज़माने में एक महिला को लीडर के रूप में आसानी से स्वीकार किया जाता है, एक्सेप्ट किया जाता है या नहीं? तो इसके आंसर में हम लिखेंगे yes, Razia Sultan was unique in the history of the Delhi Sultanate. यहाँ पर रजिया के स्पेलिंग आप ठीक कर लीजिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर डबल वाई ए आएगा। तो इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जो रजिया सुल्तान थी वो दिल्ली सल्तनत के इतिहास में बहुत यूनिक थी, स्पेशल थी। She was the first women to be the ruler of Delhi Sultanate, और वो दिल्ली सल्तनत की पहली महिला शासक थी। इसके बाद हम लिखेंगे the situation has changed today, लेकिन आज के समय पर, अ, सिचुएशन काफ़ी बदल गई है। Due to the education people now realise the potential of women. और अब क्योंकि सब लोग शिक्षित हैं, पढ़े लिखे होते हैं, तो सब जानते हैं कि महिलाओं में भी बहुत पोटेंशियल होता है, बहुत कैपेबिलिटीज होती हैं। So they have started accepted women as leaders. तो अब लोगों ने महिलाओं को अपना लीडर स्वीकार करना शुरू कर दिया है, यानी कि लोग महिलाओं को भी अपना लीडर अब आसानी से स्वीकार कर लेते हैं, जो कि उस समय पर एक यूनिक घटना थी, क्योंकि उस समय पर दिल्ली का शासक बनना रजिया सुल्तान के लिए एक बहुत बड़ा काम था और उस समय पर इसके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता था। इसीलिए रजिया सुल्तान दिल्ली सल्तनत के इतिहास में बहुत यूनिक, बहुत स्पेशल है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, why were the Delhi sultans interested in cutting down forests? यानी कि जो दिल्ली के सुल्तान थे वो जंगलों को काटने के लिए इतने इंटरेस्टेड क्यों थे? Does deforestation occur for the same reasons today? और आज के समय में जो डिफॉरेस्टेशन किया जाता है, जो जंगलों को काटा जाता है, क्या आज भी ये उन्हीं रीजंस की वजह से काटा जाता है जिनकी वजह से दिल्ली सुल्तान्स अपने समय पर जंगलों को कटवाना चाहते थे, या फिर आज कुछ और रीजन है?
तो इसका आंसर है the sultans of Delhi wanted to extend cultivation so that they could collect more land revenue. यानी कि जो दिल्ली के सुल्तान थे ये खेती बाड़ी को ज़्यादा बढ़ाना चाहते थे, यानी चाहते थे ज़्यादा से ज़्यादा जगहों पर खेती हो जिससे कि इनको ज़्यादा से ज़्यादा रिवेन्यू, ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स मिल सके। Hence they ordered the cutting of forests. तो इन्होंने क्या ऑर्डर किया कि जंगलों को काटो और वहां पर किसानों को खेती के लिए ज़मीन दो और फिर उनसे टैक्स वसूल करो। But deforestation does not occur for the same reason today. लेकिन आज के समय पर जो जंगलों को काटा जाता है वो इस रीजन की वजह से नहीं काटा जाता जिसकी वजह से दिल्ली के सुल्तान कटवाते थे। In fact today deforestation is done for the housing of ever increasing population, urbanization and industrialization. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि आज के समय में जंगलों को काटने के रीजन अलग हैं। सच तो ये है कि आज के समय में जो जंगलों को काटा जाता है उसके रीज़न है कि आज के समय पर इतनी पॉपुलेशन बढ़ रही है कि उनके लिए रहने की जगह चाहिए, अर्बनाइजेशन यानी शहर बनाने के लिए जंगलों को काटा जाता है और इंडस्ट्रीज लगाने के लिए जंगलों को काटा जाता है। तो आज के समय के जो रीज़न है वो काफ़ी बदल गए हैं। इसके बाद जो क्वेश्चन नंबर 12 है ये स्टूडेंट्स आपको खुद करना है। I hope students आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.